मुझे पचास साल हो गए राजने की और हमने हर प्रकार के हमने मेरे पर हुए है ना मैं उसे कभी बिचलेत होता और ना मेरा जो भारती जनता पार्टी खिलाफ लड़ने का लक्ष है उससे मैं अलग हुए अगर अगर मेरे उपर यह सब प्रमानित होते तो क्या मैं इसने खुल कर यह सरकार में भारती जनता पार्टी और मध्यप्रदेश में भारती जनता पार्टी के मुखालफत कर पाता है मंत्रियों क्या मंत्री जो है बीज़ेपी यह आप उन से पूछे तो कॉडिनेशन कमिटी का चेरपरसन बनाया गया था समझवार कमिटी जो थी चुनाव तक तो उसके बाद बनाएं के मैं फिक समझने कर लूँ पूरी जी के प्रगण के बारे मुझे जानकारी नहीं है लेकिन ये पूरी सरकार जो है दुश्मनी पालती ये लोग जो आज सत्ता में हैं ये गुजरात मॉडल अव गवर्णन्स लागू कर रहे हैं निर्दोश लोगों को फसाना जूटे केस लगाना जैसे अने प्रकरण गुजरात में लगे थे उस तरह से अब यहां लगाए जा रहे हैं और मेरे खिलाफ भारती दंता पार्टी पंदरा साल तक प्रकरण गुजरात मेरे खिलाफ न तो एडी है ना मेरे खिलाफ आईटी है ना मेरे खिलाफ सीडियाई है ना प्रिवेंशन अब मनी लॉन्री एक्ट है इसलिए मैं को दरू इंसे लेकिन मंत्री ही आरोप लगा रहा है सर तो दिग्रे से सवाल पिर वही होता है आज अगर मेरे उपर यह सब प्रमानित होते तो क्या मैं इसने खुल कर यह सरकार में में भार्ती जन्ता पार्टी और मत्यप्रिदेश में भार्ती जन्ता पार्टी की मुखालफ़त कर पाता है। मैं आपसे कह दिया ना कर मैं डाबितिक में ही हूँ। अजिवे के आमंत्रन पर आप जाएंगे। अब आप मैं बता दिया।